पर उसके हाव भाव बाजचीत से हम जरूर समझ सकते हैं कि व्यक्ति क्या महसूस कर रहा है किस मनोस्तिती से जूज रहा है कुछ लोग कई समस्याओं से जूजने के बावजूद मुस्कुराते रहते हैं तो वही कुछ लोग छोटी छोटी बात को दिल पे लगा लेते हैं ऐसे में कुछ लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, तो कुछ लोग अपने हालातों से हार कर गुनहा की राह चुन बैठते हैं, तो कुछ अपनी जीवन लीला ही समाप्त कर लेते हैं, ऐसे में लोगों को समझना और सहारा देना काफी एहम होता है, और आज हम अपने आसपा कारियों के साथ आज हमारे साथ मनो विज्ञानिक कीरती खुराना जी जुड़ चुकी है। अकेले रहना ये दो अलग अलग चीजे होती हैं। अकेला इंसार अपनी चॉइस से रह सकता है। लेकिन जब अकेला रह जाता है वहां से अक्चल दिक्कते शुरू होती है। तो इसके कारण बहुत सारे होते हैं जिस वज़े से लोग अकेले रह जाते हैं। अब जो रह जाते हैं उनकी दिक्कते ऐसी होती हैं कि धीरे धीरे आपका शरीर तो आपका साथ देना छोड़ता ही है। आप बहुत लिथार्जिक हो जाते हैं, अंदर बंद रहते हैं, सनलाइट की तरफ जादा नहीं जाते हैं। तो धीरे धीरे आपकी एक्सराइजेज भी कम हो जाता है। बहुत लोगों में ये देखा गया है कि कार्डियो वैस्किलर डिजीज भी आने लग गई हैं। ब्रेंट डिजेनेरेशन भी उनका जादा जल्दी होता है। ऐसे लोगों में आप देखें तो एजिंग बुढ़ापा जिसको आप कहते हो वो और जल्दी आने लगता है। कोई तरीके की प्रोब्लम आती हैं। कभी लोगों को सद्मा लगता है। लोग डिप्रेशन में भी चले जाते हैं। उसके क्या दुश परिणाम होते हैं। डिप्रेशन की पहचान कैसे करें कि कोई इंसान डिप्रेशन में जा रहा है। और डिप्रेशन में इंसान किस त तरीका होता है एक तो उदासी बने रहना आपको खुशी महसूस ना होना आपके इंट्रेस्ट्स या जो रुची होती है वो चीजों में कम होते जाना और हर वक्त ठकान लगना इन में से कोई दो लक्षन भी अगर दो हफते से जादा आपको लगते हैं तो हो सकता है कि वो इ इप्रेशन से ग्रसित हो तो ये तो उसकी पहचान हो जाती है और इसके बियॉर्ण अगर आपको ये दिखता है कि किसी के साथ ऐसा हो रहा है तो फिर कुछ बातों का और ध्यान रखना जरूरी होता है आपको चेक करना पड़ता है कि उनकी नींद कैसी है क्या वो पूरा अली सोते हैं या कम सोते हैं या जादा सोते हैं भूख कितनी लगती है एनरजी कितनी है उनमें वो डिसिजन ले पा रहे हैं कि नहीं ले पा रहे हैं लोगों से बातचीत करते हैं कि नहीं करते हैं बहुत सारी ऐसी चीज़ें साथ में उसके जुरती चली जाती हैं जी यह बिलकुल ही सामाने बात है, क्योंकि हर इंसान, हर व्यक्ति का जो अप्रिंगिंग है, वो बहुत डिफरिंट होता है. आप किसी भी सिचुएशन से कैसे डील करते हैं, या किसी भी सिचुएशन की तरफ कैसे रियाक्ट करते हैं, इसका जो असर होता है, basically, डिपेंड करता फिर जब आप स्कूल में जाते हैं, तो स्कूल में आपकी टीचर्ज ने, आपके दोस्तों ने आपके साथ क्या विहवार करा, और फिर आपका नेबर होड और आपकी सोसाइटी का भी बहुत मेजर इंपक्ट आता है. जब आप देखते हैं कि आपके इर्द गिर्ज के जो बच्चों को बहुत बुली करा जा रहा होता है. ऐसो लोगों के साथ जब कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो फिर ऐसा हो सकता है कि वो बिलकुल ताश के पत्तों की तरह बिखर जाते हैं. तो यह बहुत ही सामाने हैं कि हर तरीके से लोग रियाक्ट करते हैं. आज लॉग करें कि वो सामाने नहीं है. उनकी जो मनुस्तिती है, जो उनके माइंड में जो चीजे चल रही हैं, उससे वो आगे जाके कोई क्राइम भी कर सकते हैं. क्योंकि क्राइम भी बहुत तरह के होते हैं. कई बार लोग अपने आपको ही नुकसान पहुचाते हैं. जब आप सिच इसके लिए एक अलग दुनिया क्रिएट कर सकती है. कैसे समझें तो देखें, किसी भी व्यक्ति में हम मान के चलते हैं, बहुत साही थियोरीज हैं, हम मान के चलते हैं, कि जित्ते हम हम हुमन बींग्स हैं, हम सब में इनेकली पॉजिटिव आक्शन करने का एक मोटिवेशन रहता है. लेकिन जब आप क्राइम की बात करते हैं, तो आप देख सकते हैं, कि बहुत सारे फैक्टर्स हैं, जो एफेक्ट करते हैं. कई बार तो बायॉलजी ही आपकी एफेक्ट करती है, हॉमोनल चेंज़ हो जाते हैं, आपके ब्रेन के कुछ पार्ट से हमाई ब्रेन में एक पार्ट होता है, amygdala, एक होता है, ACC, anterior cingulate cortex का वो रहता है, ये चीज़ें आपका behavior आपके emotions को control करता है, तो अगर इन में कहीं उच नीच होती है, इनकी functioning ठीक नहीं होती है, तो भी इंसान का अपने behavior पर, अपने mood पर control नहीं रहता, ये तो बात आगई biology की, इसके अलावा अगर आप लोगों के रहन से हैं, ये psychology की तरफ से बात करें, तो again वही depend करता है, कि आपकी upbringing कैसी हुई है, आपको महौल कैसा मिला है, कुछ लोगों, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, जिनको बहुत ही छोटी उमर से हथियार मिल जाते हैं, देखे होते हैं, तो बहुत ही natural है, कि उनमें वो इच्छा होती है, कि वो उसको यूज करके देखें, उसको आजमा कर देखें, कुछ लोगों के घर में ही बहुत जादा तनाव रहता है, मार पीट होना, बहुत आम बात होती है उनके लिए, तो बच्चों का उस तरफ रुजान चला जाता है, कई बार ऐसा हो कि जब वो बड़े होते हैं, तो कोई हाथसा हो गया, या कोई बुली हो गया, या वो डील नहीं कर पाया, उनको लगता है, कि हमें एकसेप्ट नहीं करा गया है, ऐसे लोगों का भी एक बार हम कह सकते हैं, कि क्राइम की तरफ जाने के चांसिस हो जाते हैं, इसके अलावा, आपकी personality एक बहुत ही innate चीज है, personality आपकी बनती नहीं है, आप personality के साथ ही पैदा होते हैं, तो कुछ लोगों में anti-social personality के elements होते हैं, और ये आपको बच्पन से दिख जाते हैं, वैसे तो सारे ही बच्चे शैतानी करते हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, जिन्होंने कभी बात माननी ही नहीं, कुछ भी थोड़ा सा गुसा आता है, चीजों को तोड़ फोड़ करने लग जाते हैं, लोगों पे हाथ उठाते हैं, तो ये जो tendencies हैं, इनका भी ध्यान आप रख सकते हैं, और सही समय पर, सही direction में बच्चे को ले जाए, चिकित्सा करवाए, एक म पहचाने की व्यक्ति बहुत मायूस हो गया है, वो ये कदम उठा सकता है, क्योंकि हम कई बार ऐसे देखते हैं, अपने आसपास के लोगों को की हास खेल रहे होते हैं, लेकिन सडनली वो सुसाइट कमिट कर लेते हैं, ये बहुत ही इंपोर्टन बात आपने कहीं, कि आप जब लोगों से मिलते हैं, तो वो बहुत ही सामान में दिखते हैं आपको, इन फैक जिनको डिप्रेशन भी होता है, हमारे मन में ग्रांती है कि डिप्रेस्ट इंसान बिलकुल ही उदास कहीं कोने में अकेला पड़ा रहेगा, बट ऐसा होता नहीं है, कुछ लोगों के साथ आपको दिखेगा भी, बट बहुत सारे लोग अपने जीवन को उसी तरीके से चलाने की कोशिश करते हैं, या अगर नहीं भी कोशिश कर पाते हैं, तो कम से कम इर्द गिर्द अपने आसपस लोगों को यही दिखाते हैं, कि देखिए हम ठीक हैं, तो ऐसे में जो उस इनसा के सबसे करीबी होते हैं, घर के लोग जो होते हैं, या इनसान जहां काम करता है, वो लोग साइन्स अंड सिम्टम्स देख सकते हैं, ऐसे में आपका परफॉर्मन्स धीरे-धीरे डिटियोरेट होने लगता है, आपको डिसिजन्स लेने में दिक्कत आती है, मेमरी आपकी ख आप देख रहे हैं कि वो कही कोने में रो रहे हैं या किसी बात से परिशान है और वो चलता ही जा रहा है, यह छोटी छोटी चीशे जो बहुत ही करीबी दोस्त होते इस अगर वो ध्यान रखें तो आप ने साइंस को पकड़ सकते हैं. किसी की भी इनसान की habit नहीं होती कि वो क्राइम करें लेकिन गुस्से में आके इनसान कभी murder कर देता है तो इन जो घटनाय होती हैं, तो क्या इनमें ये possibilities है कि वो हमेशे से aggressive रहे हैं, बहुत जा गुस्सा करने वाले रहें, वही लोग क्राइम करते हैं, या कोई भी क्राइम क युआ उन्हेक ब्राइन कना या ... कोई लोगों का जो का जैसे में नूगी में पहले भी बात करें.. से कि इसे लोग क्योंते हैं .... यू वारेके संहें आ हैक। उसकी वजह से भी कई बार हो जाता है, उनको लगता है हम अकेले रहे गए, कोई ऐसी चीज़ हो गई, अब हम कुछ करही नहीं सकते हैं, ऐसा होता नहीं कि आप कुछ करही नहीं सकें, बट उनको लगने लगता है कि हमारे पास अब कोई चोईस रही ही नहीं है, तो ये होता ह अगर लोग, अगर कोई ऐसा परिशान व्यक्ती है, अपने दोस्तों से अपने परिवार में परामर्श करें, अगर वो परिशान इंसान, परामर्श करें, बात करें, तो इससे कितना समधान मिल सकता है, और किसी विशेशग से बात करने की जो possibility होती है कि कि het क्रावग कोई कम तो इसमें कितनी पॉसिब्रिटी है। जी बहुत ही अच्छा सवाल है और बहुत जरूरी सवाल है आज के टाइम पर कहीं ना कहीं हम सब आज सोसाइटी आज फैमिली कहते हैं कि देखें हम आपकी बात सुन रहे हैं हम आपके लिए हैं यहां पर आप हमसे शेयर करिये बट हम हम सबको खुद से यह पूछने की जरूरत है क्या हम सही में सुन रहे हैं जब हमसे कोई भी अपना दुख अपनी प्रॉब्लम शेयर करता है आज के लिए कॉंपटेशन चल गया है अच्छा तुमने यह बताया मेरी तो प्रॉब्लम तुमसे भी बड़ी है आप यह देखो इन फैक्ट हॉस्पिटल भी आप चले जाते हो किसी से मिलने अच्छा तुम्हे यह हुआ मेरे तो चाचा जी को यह हुआ था यह जो कंपारिजन्स चलते हैं यह बहुत ही प्रॉब्लमाटिक हैं हम कभी भी इनसान को सुनते नहीं है अपनी परिशानी सुनाने को जी हम हो जाता है जब आप खुद सोचें आप मेरे पस कोई परिशानी लेकर आए हो और मैं आपकी बात ना सुनके अपना ही एक पिटारा खुलके बैच जाओं तो आपके दुबारा मुझसे बात कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे तो यही चीज होती है कभी भी जब आपसे कोई व्यक्ति इस तरीके की परिशानी शेयर कर रहा है तो कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी चाहिए पहली चीज उसको इंटरप्ट ना करें उस इंसान को बोल लेने दें आधा इलाज मैं परसनली यह मानती हूँ जब इंसान अपने आपको पूरी तरीके से एक्सप्रेस कर देता है तो आधी परिशानी उसकी वहीं खतम हो जाती है आपका माइंड क्लियर हो जाता है आपको एक सही डिरेक्शन में सोचने का एक option मिल जाता है जब आप सोची है बहुत ही ज़ादा एक भरे हुए घर में रह रहे हो तो समान मिलेगा नहीं आपको माइन भी वैसा ही है जब इतनी ज़ादा उमडगुमड़ चल रही है इतना परिशानी है तो आप सही नहीं सोच सकते है तो इनसान जब भी आप से शेयर करें प्रीज उसको बोलने दें इंटरप्ट ना करें दूसरा जज़्मेंट ना बनाए इनसान ने जो कुछ भी करा है या करने की सोच रहा है वो उसके दिमाग में उसके हिसाब से सही चीज है तो जज़्मेंट ना बनाए अगर आपको कुछ कहना भी है तो सही टाइम का वेट करें ये एक बहुत इंपोर्टन चीज है दूसरा ये है कि आप उसको सुने उसको समझें और सही टाइम पे आप उसी की ही बात पैराफ्रेज करके उससे पूछें कि क्या मैंने सही समझी आपकी बात ऐसे में अगले इंसान को लगता है कि आप उसके बारे में सोच रहे हैं आप उसको समझ रहे हैं एक ट्रस्ट बिल्ड होता है कि अगर वो कल को कुछ करना चाहता है या कुछ सोत रहा है तो आपसे आकर शेर कर सकता है तो सुनना बहुत ही एक important skill है वो हम सब को सीखना चाहिए और उसके beyond जो शोता है जो सुन रहा है अगर उसको लगता है कि you know मैं advice नहीं दे सकता है ये थोड़ा जादा serious है तो फिर एक psychiatrist या एक psychologist के पास refer कर दीजिए जी आज आज़कर लोग इंटरनेट और मुबाइल पर जादा टाइम व्यतीद करते हैं जिसकी वजह से लोग अकेलापन महसूस करते हैं तो इस अकेलेपन से भी लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ ए तो क्या लोगों को अब वापस है जिसे पहले समय मुहा करते था अपने आसपरोस में लोगों से मिलते थे दोस्तों से मिलते थे क्योंकि फोन पे तो सब कनेक्ट है लेकिन मिलना बहुत कम हो गया है यह कितना जरूरी है में बहुत बहुत ज़्यादा जरूरी है देखिए फोन के तो दुश परिणाम हम सब देखी चुके हैं एक तो कहने क है कि हम सबसे connected हैं लेकिन कल को अगर मुझे दिक्कत है तो मैं अपने हजार लोगों की फ्रेंड लिस्ट में से किसको फोन कर सकती हूं मेरे पास चाहिद वो दो नाम भी बड़े मुश्किल से निकलते हैं एक वो दिक्कत आ जाते हैं दूसरा उसकी blue light का effect है वो आपकी नींद के साथ interfere करता है आपके खाने पीने के साथ interfere करता है नींद नहीं आती है तो natural सी बात है आपका पूरा circadian rhythm चेंज हो जाता है उसी से आपको बिमारियां भी होने लगते हैं heart की issues हो के अपना एक group बनाना बहुत जरूरी है कुछ लोग ऐसे हों जिनसे आप दिल खोल के बात कर पाएं जिनके सामने दिल खोल के हस भी पाएं जिनके सामने दिल खोल के रो भी पाएं वो बहुत जरूरी है साथ ही थोड़ा व्यायाम जरूरी है अच्छा पॉश्टिक आहार बहुत जरूरी है and basically कुछ hobbies होनी चाहिए आपके पास, वो बहुत important होगे, आज के टाइम पर आप hobbies पूछिए हर कोई Instagram, Facebook इनी पर ही लगा है, कितने ही लोग आपको दिख जाएंगे बाहर badminton कहलते हुए, hardly ही कोई है इस तरीके से, तो hobbies are important, nutrition is important, exercise is important and social support and social support needs to be physical, जिनके साथ आप उठ बैठ पाएं, वो बहुत जरूरी है, आज के समय में लोग अकेले भी हो गए हैं और इस वज़े से नशे की तरफ बढ़ते हैं, तो क्या ये कि यही वज़ा है कि लोग नशे का सहारा लेते हैं या और भी वज़ा है? नशे का सहारा लेने कि बहुत सारी बहुत इंपक्ट हो सकता है, एक वो चीज है, फिर जैसे जैसे बच्चा बढ़ा होता है, घर में कितना कोई यूज कर रहा है, उसका बहुत इंपक्ट हो जाता है, तीसरी चीज है, आपका नेबर हुट कैसा है, अगर बहुत ज़ादा अनिम्प्लॉयमेंट है, पढ़ाई हम बेसिकली अपने एमोशन को एक तरीके से सप्रेस कर रहे हैं, कि हमें वो फील नहीं करना, तो जब एमोशन सप्रेस करने की बात तभी आएगी, जब आपके साथ कुछ ऐसा हुआ हो, आप कहीं पर विक्टिम रहे हो, आपको अब्यूस करा गया हो, तो ऐसे में लोग सबारा से कैसे सम्हाल सकते हैं? ऐसे में सबसे पहला काम तो आता है, अगेंड सोशल सपोर्ट, जो इस इनसान के साथ रह रहा है, उसको थोड़ा सा सपोर्ट देने की ज़रूरत है, दूसरा अगेंड यही बात आती है, अगर आपके पास एक ग्रूप आपके फोन से बाहर है, उस रिलेशन्शिप और फोन से अगर बाहर आपकी एक दुनिया है, तो आप वैसे भी बाहर निकल पाएंगे, तो वो बहुत बहुत मैटर करता है, कि आपका सोशल सपोर्ट में आपके पेरेंस हों, आपके कुछ दोस्त हों, वो आपकी मदद कर सकते हैं. जी, ओवर प प्रिटेक्टिव लोगों का एक, देखें, ये रिसर्च करी गई चीजें हैं, इनसान हर तरीके से बहेव कर सकता है, तो ओवर प्रिटेक्टिव लोगों के उपर जो रिसर्च कहते हैं, वो ये है कि कहीं ना कहीं वो बहुत इंसेक्यूर होते हैं, उनको खोने का डर होता ह है उनके और रिष्टे जो हैं और रिलेशन्स बहुत सक्सेस्फुल नहीं रहे होते हैं तो ऐसे में जो एक रिलेशन्शिप उनको मिलता है वो उस पर हावी होने की कोशिश करते हैं वो हावी होने की कोशिश उनको लगता है कि I have control मेरा और किसी चीज़ पर control नहीं है मेरी जि नहीं लेते हैं ऐसे में वो एक रिलेशन्शिप उनका control मन जाता है इसलिए वो बहुत जादा ओवर प्रोटेक्टिव हो जाते हैं और ताकि उनसे control छिन ना जाए ऐसे में वो crime की तरफ बढ़ सकते हैं बढ़ सकते हैं बिलकुल इगोस्टिक लोगों की बात करीज़े जिन किसी चीज से उनको बहुत गिल्ट है जिसको वो छुपा रहे हैं बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं कई बार अगेन वही फीलिंग होती है कि मुझे हमेशा से बहुत नीचे दिखाया गया तो एगोस्टिक रहे कर जब मैं आपको कुछ नी समझता तो मुझे एक फीलिंग ह लेकिन ऐसे लोगों के साथ आपको ज़्यादा संभल के रहना है उनकी हां मेहां नहीं मिलानी है उनसे डरना नहीं है उनको ना बोलना आपको सीखना पड़ेगा आइड दे सेम टाइम उनसे एक्सपेक्ट मत करिये कि वो आपसे आकर सॉरी बोलेंगे वो आपसे किसी भी च बात कराधा उनका डर्लबम बढ़ें का डिखना के टूटी हुएय ऐन बात को से फार। फूर नहीं है रहिणा मिलाइग गार जासाँ पना ज़ा उत दोуки थेसा की तो विधम पालर के गांने हैं आपको देखनादा पड़े काटरिगा की आपका बुरा लगेगा, लेकिन अ प्रेशानी से निकर रहे हो, कोई तकलीफ है और आप मुझसे शेयर कर रहे हो, आप उसको समझती हूँ, तो उसमें ना इतना प्रॉब्लम नहीं करता है, तो ये तो अगें, लिस्निंग स्किल्स पर हमारी आ जाता है, उस व्यक्ति से जादा हमारी स्किल्स बहुत मैटर करती हैं, दूसरा कभी भी आपको लगे कि आप नहीं टाकल कर पा रहे हो, तो बहार हेल्प अवैलिबल है, उस चीज़ का स्टिग्मा तोड़ना बहुत ज़रूरी है, आप कहा रहे हो, डील कैसे करें, I think the biggest thing is, आप सोसाइटी में स्टिग्मा ब्रेक करिए, जब मुझे लगता है, जो स्टिग्मा है, उसको आप कम करें, help सीख करना, normalize करें, तो ये चीज़ें बहुत कंट्रोल में आ जाएंगे, कई बार ऐसे भी लोग होते हैं, जो बढ़े शांत रहते हैं, चुप रहते हैं, हर किसी के हां में हां मिला लेते हैं, वो कैसे लोग होते हैं, क्या वो हम हैं, तो आपने जो का, ठीक है, as long as life is going on, आपके decision से मेरी जिंदगी में कहीं कोई problem नहीं आरी, कोई अर्चन नहीं आरी, तो it is okay, और कुछ लोग होते हैं, जो अपने mind में एकदम clear होते हैं, कि हमें तो ऐसे ही करना है, ये ही करना है, और ना कहे कर कोई फाइदा नहीं है, आप जो गहरे हो, मैं हाँ तो कर दूँगी, लेकिन मैं करूंगी अपनी मरसी का, तो इस तरीके से हो सकता है, दिमाद इससे रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि हमने overall सब चीज सुन ली, हमने हर चीज पे चर्चा कर ली और इसका एक ही निशकष निकला है कि एक अच्छे लिसनर को सुनें, एक अच्छे लिसनर को ढूंडें और उससे अपनी पूरी बात कहें और ऐसा अगर है, तो इनसान गलत रह पे जाने से बच सकता है, तो अगर बात करीज़ें मेंटल हेल्थ की, तो दिमाग को इस तरी, क्योंकि हमने पूरी जो बात करी है, कि कहीं रगाएं इनसान परिशान होता, उसका दिमाग पिस्थेर नहीं होता है, आजकल की बिजी लाइफ है, तो माइंड को इस्थेर रखने के लिए हम क्या कर सकते हैं, योग कर सकते हैं, और कौन कौन सी थारपी है, जिसका उप्योग कर सकते हैं, अपने लेविल पे सब और कौन साइक्टिक अहर बहुत जरूरी है, वो सिरफ बॉडी को नहीं आपके माइंड को भी कंट्रोल में रखता है, तीसरा एक्सेसाइज, चाहे वो योग हो, चाहे वो साइक्लिंग हो, चाहे वो स्विमिंग हो, किसी भी तरीके का व्यायाम एक्सेसाइज is very important for your well-being, य अच्छी बुक्स पढ़ें, खाना आपके शरीर को लगता है, अच्छी किताबें आपके माइंड को लगती है, वो चीज है, तो अच्छी किताबें पढ़ें, सोशल सपोर्ट बनाएं, फोन से बाहर प्लीज, सोशल हमने देख लिया नेटवर्क का क्या दुश प्रभाव ह तो सोशल लाइफ रखें, लेकिन बाहर एक अपना ग्रूप, अपनी एक फैमिली अच्छी रखें, जिनसे आप बात कर सकें, उनके साथ घूमने जाएं, तो ये सारी चीजे हैं, अगर बात करी जाएं, साइकाइटरिस की, मनों बग्जानिक की, तो लोग उनसे दूर मेंटली डिस्टरब है, तो क्या वो भी मिल सकता है? बिल्कुल मिलना चाहिए, देखें, साइकाइटरिस्ट्स, डॉक्टर्स होते हैं, जो दवाई लिख सकते हैं, कई बार हमारे माइन में, हमारे ब्रेन में, कुछ चीजे उपर नीजे हो जाते हैं, कभी कुछ केमिकल्स, कुछ hormones का problem हो जाता है, कई बार ब्रेन का structure में कुछ issues होते हैं, तो जो doctors हैं, वो दवाई के जरिये उन चीजों को balance मिलाते हैं, उन से मिलना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमें नहीं पता, आप aggression की बात कर रहे हैं, तो जैसे मैंने starting में बताया, यह हो सकता है कि आपके environment की आती है, impulsive होने की बात जहां आती है, अपने emotions को control करके सही actions देने की बात आती है, ऐसे में psychologists आपकी बहुत मदद कर सकते हैं, आइडियल तरीका होता है, एक psychiatrist और psychologist मिलके काम करें, अगर medicines की जरूरत है, तो medicines लें, घबराएं नहीं, उससे उसके side effects से ना डरें, side effects तो already होई आपको ना लेने की वज़े से, तो दवाई से आपको support मिलता है, और साथ में therapy जब चलती है, तो बहुत ही अच्छे results मिलते हैं, तो behavior control की दवाई भी होती है, behavior control की नहीं, अगर behavior का कोई issue है, which is actually related to the brain, मेरे neurotransmitters में कोई problem है, तो definitely दवाईयां होती है, हम बात करते हैं, serotonin, dopamine वगेरा की, ये depression में, जो हमारे brain में chemicals बनते हैं, नहीं बनते हैं, तो ये तो दवाईयों से ही बनेंगे, ठीक है, अब दवाईयां आपके वो chemicals को ठीक बनाने में help करती है, brain के structure को ठीक रखने में help करती है, उसके बाद, बात आती है आदत की, आदत जो हमें इतने सालों से पड़ चुकी है, आदत को सुधारने में, अपने बिना सोचे हुए जो actions हम कर देते हैं, उनको वापस स्ट्रीम लाइन करने में, आपका psychologists help करते हैं, जी है, कई बार ऐस तो देखा गया है, कि लोग क्राइम की तरफ चले जाते हैं, उसके आद उनको guilt feel होता है, और फुर व इनको पूरा support दिया जाता है, और उसके बाद rehabilitation होता है, रिहाब करके इनको fit बनाया जाता है, कि जब यह release होंगे, तो यह society में कुछ कर पाएंगे, तो रिहाब एक बहुत ही important role play करता है, ऐसे में, आप हमारे दर्शकों को क्या message देना चाहेंगी, क्योंकि आज के टाइम मे हमारे जितनी वे generation है, वो mentally normal नहीं है, वो कहीं न कहीं depressed है, कहीं न कहीं tensionized है, तो ऐसे लोगों को आप क्या message देना चाहेंगी, कि अपनी problem को भी दूसरों के साथ share करें, साथि अगर कोई बता रहे है, तो वो किस तरहां से सुने हैं, जी मैं एक ही चीज कहूंगे, कि देखे depression को इतनी loosely मत यूज करें, उदासी होना बहुत normal चीज है, हम सब उदास होते हैं, लेकिन हम सब depressed नहीं हैं, ठीक है, अगर आपको लगता है कि आप में suicidal tendencies आ रही हैं, खुद को harm करने की tendencies आ रही हैं, या आप देख रहे हैं कि आपका खाना पीना बदल चुका है, नीन नहीं आ रही है, अजादा आ रही है, ऐसे में किसी बहुत ही खास दोस्त से बात करें, उनके साथ किसी मनोचिकित्सक को या किसी मनोविग्यानिक से जरूर मिलें, ये जरूरी है, और बाकी लोग जिनकी लाइफ में रोज मरा के tensions लगी रहती हैं, ऐसे में थोड़ा समय अपने ल पाक साजकल सारे खाली पड़े हुए हैं, तो कुछ हॉबीज बनाएं, बाहर निकलें, अच्छा खाना खाएं, नींद पूरी करें, और घर में वापस से थोड़ा अपना टीवी टाइम या मोबाइल टाइम को काट के घर में as a family को या activity को रिचूल करें, वो बहुत ही important है जो बहुत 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 शुक्रिया हमासा जुड़ने के लिए और हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ट जानकारी देने के लिए तो आज हेल्थ मंत्रा में हमारे साथ मनुव विग्याने केर्थी खुराना जी जुड़ी थी जिन्होंने हमें बताया कि कैसे एक व्यक्ति को सुनना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर हम किसी व्यक्ति को सुनते हैं और उसको कोई अच्छी सलहा देते हैं तो हम उसे अपरा टॉपिक के साथ जुड़ेंगे कार्विशी शग से और जानेंगे कैसे बचाओ और उपाए करें तब तक के लिए आप देखते रहें प्राइम टीवी